करेंगे तो आज के आने वाली एक्जाम्स के लिए इंपोर्टेंट रहेंगे तो स्टाट करते हमारा आज का लेक्चर क्यूंबर फर्स्ट आपको स्क्रिम पर दिख रहा है दिया हुआ इसमें कि 45,000 रुपे की राशी साधरन ब्याच पर आठ वर्षों में 47,400 रुपे हो जाती है तो प्रतिवर्ष ब्याच की दर्ख क्या होगी आपसे पूछा गया है ठीक है आपको यहां पर मुल्धन दिया हुआ है 45,000 रुपे हैनि कि प्रिंसिपल दिया हुआ है और आठ वर्ष के बाद जो टोटल अमाउंट मिला इसको जो टोटल मिश्रदन बोल सकते हम जिसे हम इंग्रिश में अमाउंट बोलते हैं वो कित्ता हो गया टोटल 47,400 ठीक तो आपका जो प्रिंसिपल दिया हुआ है वो 45,000 रुपे दिया हुआ है और जो लास्ट में 8 साल के बाद जो अमाउंट हुआ इसमें ब्याज भी आपका इंकलूड है कित्ता हो जाएगा 17,400 ठीक है तो आपको यहां पर इंट्रेस्ट निकालना है तो फॉर्मला होता है आपका अमाउंट माइनस प्रिंसिपल अमाउंट है आपको 17,400 प्रिंसिपल है 45,000 इसको जब आप म सिंपल इंट्रेस्ट आपका है 8 सालों का ठीक 8 वर्षी का सिंपल इंट्रेस्ट आपका 32,400 रूपे है ठीक है प्रिंसिपल आपको दिया हुआ है सिंपल इंट्रेस्ट आपको दिया हुआ है अब आपको दर निकालना तो आप डाइटली फॉर्मलें पूट करके वेल्यू क ऐसे निकाल सकते हो या पिर दूसरी मेथर्ड भी है इसमें हम क्या करेंगा दूसरी मेथर्ड में यह 32,400 रुपए आपको टोटल कित्ते सालों का दिया हुआ अगर 1 साल का निकालना थो इसे आट से डिवाइट है हर साल का सिंबल इंट्रेस्ट 9302 деньги harm दोनों मेथड से इसको करते हैं, फर्स्ट में हम करेंगे, आठ सालों का ही निकालेंगे, ठीक है, आपका formula होता है, simple interest equal to P into R into T upon 100, simple interest आपको दिया हुए, आठ सालों का 32,400 रुपे, प्रिंसिपल दिया हुए, 45,000 रुपे, rate आपको निकालना है, वो टाइम दिया हुए, आपक ठीक है, 20-20 cancel, आपकी एक ये वाली 0 से ये वाली 0 cancel, ठीक है, आठ से इसको कट करेंगे हम, तो 8 से ये चला जाएगा, आपका चार बार में 32, फिर 0 जाला जाएगा, कि भागी जा रहा है, और बाकी 4 बचेंगे तो 5 बचेंगे, 405 आपका क्या आगया, 405 बचा इदर से और इदर आपको बचा 45, तो 40 आपका इदर डिवाइड में आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर आपकी रेट बच जाएगी, अब इसको जब शोल्व करोगे है, तो आप ये लो बार में पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, यनि कि जो रेट है आपकी इस question का जो answer रहेगा आपका 9 परसेंट आपका आजाएगा, ठीक है, तो ये इस मेथर से भी आप कर सकते हो, दूसरी आपका क्या है, आप क्या करोगे 32,400 जो ही आपका 8 सालों का सेंपल इंटरेस्ट दिया हुआ है आपको, अगर आपको एक येर का निकालना है सेंबल इंटरेस्ट, तो 32,400 को आ पूट करेंगे, सिंपल इंटरेस्ट आपका 4,050, बराबर प्रिंसेबल की वैलियू दियुई आपको पर 32,000 रूपे, रेट आपको निकालना है, टाइम आपको एक साल जाए गा है, क्योंकि आपने एक साल का सिंपल इंटरेस्ट लिया होगा, यहां पर ठीक है, अगर यह सब्सक्राइब तो यह भी आप इस तरह से भी इसको निकाल सकते हो सिंपल क्यूशन था आपको एक बार फिर से और पार फिर निकाल लेंगे ऐहां पर आट साल दिए फिर निकलेगा क्या होगा सिंपल इंट्रेस्ट है आपको निकालना टाइम दिया हुआ आट साल अपॉन हंडेट और एक्वल टू में आ जाएगा आपको इसको तो आपकी रेट आएगी यू नाइन परसेंट आ जाएगी ठीक इस क्वेशन का आंसर रहेगा ऑप्शन नमबर आप चाहो तो क्या कर सकते हो यह सिंपल इंट्रेस तो दिया हुआ है ठीक है अगर आपको एक साल का निकालना तो इसे आट से डिवाइट कर सकते हो आप आट से इसको डिवाइट करने को तो आ जाएगा चार हजार पचास रुपे यह आपका एक साल का सिंपल इंट्रेस्ट आ गया तो इससे फोर्म लें पूट कर देंगे हम आपको एक राशी पर दस वर्षों में साड़े बारा परसेंट की प्रतिवर्ष रुपे का सधरन ब्याच मिलता है यह राशी कितनी होगी आपसे यह पूछा गया ठीक है तो करते हैं से स्वल्व सिंपल है यहां पर आपको जो जो दिया हुआ वह वह वेल्यू हम लिख लेंगे आपको स्टार्टि में दिया हुआ दस वर्ष यान की टाइम आपका दिया हुआ है दस यह का ठीक है बारा पॉइंट पिचोत्तर रुपई ठीक है अब आपको क्या निकालना है प्रिंसिपल लूट करना है तो सेंपल सा है यह सब चीज़े आपको दी बरफ सेंट सेंट का सेंबल इंट्रेस्ट का सेंपल इंट्रेस का फूम्ला थे इन्टु आर इंटु टी आपॉन हंड्रेड शि आठ और 25 आपका आजाएगा पॉइंट आपका हड़ जाएगा ठीक यहां से इसको कट करेंगे तो आपका यहां से पॉइंट रड़ जाएगा ठीक है अब प्रिंसिपल निकालना है आपको तो जो 708 पुछ तर आपको दिया हुआ है इसके आपों में 125 चला जाएगा अब यह सब्सक्राइब करते हैं ऐसा करते डायरेक्ट 25 से करते इसको कट ठीक 25 से आपका जाएगा यह पाज बार में 125 बार में ठीक पाज बार में 135 आ जाएगा तो कित्ता बचेगा यह 15 और 16 बच जाएगा यानिकि 166 आपका हो जाएगा यहां से और पाज आपको लास्ट में दिया हुआ है तो 25 का साथ बार में आप करोगे तो 165 आ जाएगा यह 567 इस क्योस्टिन का आंसर रहेगा ठीक है 567 ऑप्श दस वर्शों में 12.5 पर्शन की दर से 708.2 रुपे का जो ब्याज मिला है वह 567 रुपे प्रिंसिपल पर मिला हुआ ठीक सिंबल सा है फूमला आपको यूस करना है फूमला वेल्यू पूट करना है और प्रिंसिपल को निकालना है सिंपल सा क्योशन है आगे बढ़ते 2300 रुपे का ब्याज अदा किया उसने कितना रिन लिया था आपसे यह पूछा गया है ठीक है सिंपल सा क्योशन है कुछ नहीं है आपको यहां पर बोला गया है कि जो क्रती है उसने एक रिन लिया था किसी बैंक वगरा से पहले वर्ष उसकी जो ब्याज की रेट थी वह छ पर संबर जाई को फिर पर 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 संबर जाई एक हर साल पॉइंट पाच पर सिंक इसमें बढ़त तरी होएगी ठीक है तो आपको यह ध्यान में रखके स्कूशन को सौल बगरना चार सालों के लिए और चार साल बाद उसको सेंपल इंट्रेस के ता मिला स्की हजा थीन सो प सिंपल इंट्रेस का फोरम्ला आपका प्रतिक साल के लिए रहेगा श्यूजर के दिया वहार आपको चारों सालों का मिक्स दियावा थी हम चारों सालों को लेके चले लें तो पहले साल क्या होगा पाहले साल एक सुराशी पर से परशें की रेट लेगीbooks तरह से आपको लेके चलना है तो साल आपका एक रहेगा टाइम पीरिएड अपोन में हंडेड हो जाएगा और आपका सिंपल इंट्रेस्ट के बड़ापर हो जाएगा ठीक है चारो सालों का सिंपल इंडरेस्ट आपका इस तरह से निकलेगा ठीक है चारो सालों का स्लिप्ट आपका असी तरह से लिख कह लिए ङृedoツ रहेगा सब खटी कि सबको जोर ना हम है कि तो जाब चारो सालों secular interest आप जोड़ दोगे तो आपको तीन 13030 रुपय साथ मिलना चाही है ठीक है मिस्स सिंप्छी के डियुक आपको 3030 रुपए और राल दी हुई है ठीक है तो 3030 रुपए आपकी ओवराल दी हुई है फरस्ट यह आ इस आपको यहां मिलेगा रुपो इन चारों को जोड़ेंगे अब याब हम तो आपका 3330 रुपए आना चाहिए ठीक है अब इससा करके आपको एक्स की बिल्यों निकारण है तो यहां पर आपका 65 एक्स अपटों हन्डेट हो जाएगा यहां पर 6.5 एक्स अपन हन्डेट हो जाएगा यहां पर दूर से उसको किbelिखण से ingredients भूंटों हन्यृत का चुरॉये को मिलएंध। लेंगे यहां बचेगा आपका बच्चा हुआ है अब इसे हमें तो उधर लेकी जाएगे तो करना है तो साथ और छे तेरा और यहां पर चौदा हो जाएगा तेरा और चौदा हो जाएगे ठीक ट्वंटी सेवन को उधर लेके जाएंगे तो आपकी एक्स की विल्यू आएगी 3375 00 upon 27 इसको हम क्या करेंगे इसको 9 से कट करते हैं तो 9 से आपका कट हो जाएगा नोतिया 27 ब तो अपन नो से तीन बार में जला जाएगा फिर तीन से को कट करेंगे तो तीन एकम तीन तीन दूने छे और पंद्रा बचेकर तीन पंजे पंद्राव डबल रहने कि 12500 रुपे आपके आ जाएंगे इसका प्रिंसिपल की इस उसने कितना रिन लिया था 12500 रुपे लिये थ तो उसने और चार सालों के बाद उसने 3330 रुपे का इस पर ब्याज अदा किया है ठीक है अगर आप से पूछले यहां पर किसका में अमाउंट क्या रहेगा चार सालों के बाद तो आप ये 3330 रुपे और 12500 को जोड़ दोगे तो आपका टोटल अमाउंट आ जाएगा कि इ अच्छा क्यों ने आपको दिया गया था कि क्रती ने कुछ राशी उधार नी ठीक पहले वर्ष उसने 6% की दर से वह लोट आया दूसरे साल उसे 6.5% की दर से तीसरे साल की दर से और 14.5 की दर से यहां पे आपको पॉइंट पाच की बड़तरी दी हुए हर वर्ष तो पहल यहीं आपको लेकर चलना है फर्स्ट यह का हमने निकाल लिया सेक्वेंट यह हो गया थार्ड यह का यह फोर्ट यह का यह इस तरह से हमने इसको लिया यहां पर आपका एक सब्सक्राइब को आपको इसका मूलधन आ गया ठीक है तो सिंपल क्योश्चन था आगे बढ़ते ह तो वह एक और में आपको समझाता हूं है दूसरी में अगरेंगे हम हम इसके प्रिंसिपल को सो मान के ठीक है मान जागी जो प्रिंसिपल लेवा आपका सो रुपे दिया हुआ है अब आप लिख लो इसमें पहले साल की रेट रहेगी वह आपकी छे परसेंट लेगी दूसर और चोथे साल की जो रेट है वो साथ में पॉइंट पाठ बढ़ाँ है युझे आपकी रेट रहेगी चारो सालों की ठीक है छे छे पॉइंट पाच साथ और चात पॉइंट पास ठीक है तो अब क्या करेंगे आपका प्रिंसिपल हंडेड दिया हुआ है पहले साल इसमें आपकी दिलिट्ट लेगी कि 6% तो सोए 6% की रेट से आपका जो अमाउंट आएगा जो भीयाज मिलेगा थीक कि जुक्त है और पर आपको लगेगी 6.5% की रेट जब सो पे 6.5% की रेट से इसको सोल्व करोगे आप तो इसका जो ब्याज बनेगा वो छे पॉइंट पाच रुपे आपको मिलेगा ठीक है बता देऊ आपको 100 रुपे पे छे रुपे की दर से एक साल का जो ब्याज बन रहा है वो सो से परसेंट का बनेगा इसी तरह से साथ परसेंट का बनेगा आपका साथ परसेंट का बनेगा चारों जोड़ दोगे तो यह चारों को मिला कि ब्याद जाएगा यानि कि 3,300 रुपे हना चाहिए उसको ठीक है तो फर्सेंट का ब्याद 6 सेकंट यर का 6.5 ठीक है यह चारों को आपको मिलाना है तो इन चारों को मिलाएंगे तो आपका मिलेगा साथ 613 और चारों कि 27 रुपे आपको मिलेंगे इस अटाइस रुपे आपके 3,300 रुपे के बराबर होना चाहिए ठीक है यान कि 27 यूनिट की जो वेल्यू दी हुई है वो क्योस्ट्टिन के एकोडिंग्ट तीन हजा तीन सब्सक्राइब दी हुई है ठीक है 27 यूनिट की वेल्यू आ से 27 से इसको डिवाइट कर देंगी यह आपको जब डिवाइट करोगे तो आपका 9 से कट हो जाएगा यह नो से आपका तीन वार में जाएगा 27 बचेगा आपका 67 यानिकि आपका साथ बूम चल जाएगा 63 आ जाएगा चार बज़ेगा 45 यानिकि 5 टाइम सो 45 आपका 9 की आपके सो यूनिट की विल्यू कितनी रहेगी आपकी एक यूनिट की विल्यू कुछ एक सो पांसो रुपे हो जाएगा ठीक तो जो उक्रती थी उसने बारह हजार पांसो रुपे का रिल लिया था यह ओप्षिन नमबर य में आपका अंसर दिया हुआ है ठीक है सिंपल था क्वेशन एक बार फिर से समझ लो हमने क्या किया मुल्धन को सो रुपे मानके चले हम जब का प्रिंसिपल हो सो रुपे माल लिया इसमें आपको बोला गया कि जो रेट ऑफ इंट्रेस्ट हो छे परसेंट है तो पहले साल की रेट 6 प इसकी रेट हो जाएगी ठीक है प्रिंसिपल आपने सो माना था पहले साल इस पर छे परसंट की रेट से इसको रुपे का ब्याज मिलेगा तुल यह परसंट की रेट से रीकार खाल रुपे मिलेगा थीज़ंअ कि चारों की इसको चारों अठीक हो जोड़ा तो आपको 27 सेxis हूँ चार साल के पाद उसको तीन हजार थीन सुट्र रुपे का ब्याज मिलेगा तो हम इन दोनों को बराबर कर देंगे शत्ताइस यूट की विल्यापके टीन हद इन पर फिटतर के बराबर हो जाएगी तो आपका जो मूल धन था सो रूपे यानिकी सो रूपे की वेल्यू कि रह 12,500 रुपय आपकी हो जाएगी जो किस क्विशन का आंसर रहेगा आई हो सन्द में आगया होगा ये आपकी उससे वाली ट्रिक्स से अच्छी रिख है वह आपकी बेसिक ट्रुक्त ये यापकी फिलकुर जोट ट्रीक है एक्जाम में जब आपको जांक तो एकस्ट करणा के सि की डूगनी हो जाती zz senza प्रतिवर्ष ब्याच आइक गुदर कितनी होती होगे ठीक है आपको बोला गया कि जो एक रची है वह पाई वर्ष में दूगनी हो रही है तो उसकी कि आपको ब्याच की दर बताने की कितनी रेट अफ इंट्रेस्ट उसका लगा हुआ है ठीक एक राशी है कि एक राशी है प्रिंसिपल आपका एक मान लेते हैं इस पे पाच वर्ष के बाद यानि कि फाइफ येर के बाद यह जो राशी है यह आपकी दुगनी हो रही है ठीक ह यानि कि आपका जो रुपे से थे एक रुपे वह पाच साल के बाद दुगने हो रहे है तो उसकी रेट इंट्रेस्ट आपको निकालना है तो प्रिंसिपल आपका एक दिया हुआ है यह आपका अमांट दो रुपे बन रहा है तो यहां सब सिंपल इंट्रेस्ट निकाल लो निकालना है टाइन भी आपका एक साल निकला यहां से तुछ यह रूपी निकला का आंसर ऑप्शन नंबर ठीक है सिंपल सा क्योश्चन था एक बार फिर समझ लो आपको यहां पर दिया हुआ था कि जो एक राशी है वह पाच वर्ष में दुगनी हो जाती है तो में क्योश्चिन के कोडिंग राशी मानली एक रुपे पाच वर्ष लिख लिया और उसको रुपे मिल रहा है ठीक है कि नंगे फोन्ल लागा दिया फोनम्ले वेल्व बट पी और आपकी आर की वेल्यू आ गई ठीक है सिंपल सा क्योश्चन है तो अगले क्योश्चन पर जलते है क्योश्चन नंबर फाइक आपको दिया हुआ हुआ है सुहित ने विकास से 14 की दर पर तीन वर्षे के लिए 3300 रूपे उधार लिए इसमें उसने कुछ और धनराशी जोड़ी और मोहित को उतनी ही अवधी के लिए दर से उधार दे दी सारे लेंदेन में सुहित को 618 रूपे का फायदा हुआ है तो उसने मोहित को किती धनराशी दी यह आपको बताना है ठीक है तो उसने क्या किया स्टार्टिंग में सुहित ने विकास से तर सट सो रूपे उधार लिए 14 परसिंग रेट पर तीन वर्षों के लिए ठीक है उसमें उसने अपने पास से कुछ पैसे मिलाए और मोहित को वह धनराशी उधार दे दी यानिकि तर सट सो रूपे तो उसने कुछ धनराशी और उसके पास से मिला दी तो हम मान लेते ही कि जो सुहित है उसने मोहित को एक सुरूपे की धनराशी उधार दी ठीक है एक सुरूपे की धनराशी उसने मोहित को उधार दी और कित्ते टाइम के लिए दी उसी समय के लिए उतनी हिया उसी के लिए तीन वर्ष के लिए ही उधार दी और साधान वियाज की दर थी वो भी 16 परसेंट दर पर दी हुई है ठीक है यानि कि उसने एक सदनराशी दी हुई है 16 परसंट की रेट पे तीन वर्षों के लिए अपन हंडेट ये किसका सिंपल इंटरेस्ट है ये मोहित जो सुहित को देगा वो सेंपल इंटरेस्ट आपका आ गया है ठीक अब सुहित ने विकास स भी दनराशी लिए 6300 रूपे तो उसने तरह तरह सर सो रूपे उसने विकास से उधार ली कितने रेट पे चौदा की रेट पे और तीन साल लोगे लिए अपन हंडेट ये किसका सिंपल इंटरेस्ट है ये सुहित का ये आपका मोहित का सिंपल इंटरेस्ट आएगा मतलब म का आईगा जो कि सुहीत विकास को देगा तशुहीत का लिखने स सेंपल इंटरेस्ट अब आप मुझे बताओ कि सुहीत को चेसर tarob sensor का था कब होगा ऊसको Еत्षाइश रभागा ऐसे सब्प्राप्त करेगा और सुहीत सुषित को जो ब्याच देगा इन दोनों को जब माइनस करेगा तो ही उसका फायदा मिलेगा उसको, ठीक है? यदि वह महित से धनदराशि युछ सक प्राप्त हुई है उसमे से सुषित विकास के धनदराशीbelsरों लोटा दे तो बाकी बचा वह जो पैसा है वह उसका से टोटल अमाउंट मिलेगा आपका इसमें से अगर वो विकास का जो अमाउंट है ब्याज के साथ में वो उसको लोटा दे यानि कि इसमें से माइनस कर दे तो उससे 618 रूपे का फाइदा होगा ठीक सुन में आ गया उसने मोहित को एक सो रूपे की धनरशी दी तो यह जो सिंपल इंट्रेस्ट आपका सुहित विकास को देगा वह वाला अगर अमाउंट इस में से मोहित वाले घटा दे वह तो बाकी बचावा जो पैसा है वह सुहित का फाइदा रहेगा ठीक सुहित को किते का फाइदा हो 618 रूपे का तो यह समझ में आ जानी चाहिए अगर यह समझ में नहीं आए तो को क्रेशन सोल्व नहीं होगा यह आपको समझना है बहुत इंपोर्टेंट से पर यह इसके बाद आपको कुछ नहीं सोल्व करना है क्रेशन को एक्स की वेल्यू लानी इससे आपका आंसर आ जाएगा ठीक है तो यहां से हम 100 को कमल ले लें हो जाएगा ठीक 618 और 0000 जायएगा यह आपका यह इस्टेपा जाएगी ठीक अब यहां पर बैयास का इंटू ठीक रर्सर सूमा करेंगे तो यह पो करेंगे आपका छे आ जाएगा अ कि यह आपका आजाएगा इंटू करेंगे तो यह आपका 608 डबल जरो यहीं पर रहेगा ठीक है अब अर्टारीस एक्स की विलियों आपको निकालना है तो यह वाली विलियों को माइनस में दी हो यह इधा जाएगा आपकी प्लस हो जाएगी यहां से आपको एक्स की विलियों निकालना है तो तो आपका अंसर एक्स की विलियों आ जाएगी इसको जो जो डिवाइट करेंगे तो उसको कट करते बारा से 12 से 24 बचेगा आठ यानिकि 86 हो जाएगा तो साथ बन चल जाएगा 84 में दो बचेगा 24 दूबारेद में 24 और 00 आपकी आ जाएगी फिर चार से उसको डिवाइट कर देंगे तो 6 बार में जाएगा बचेगे 3 फिर 8 बार में जाएगा और 00 आपकी यानिकि 6800 आपकी एक्स की वेल्यू आ जाएगा यानिकि इस तरह से आपका यह आंसर आएगा बिल्कुल सिंबल क्योश्यन है और बी से जाएगा इसका एक बार फिर से समझ लो आपको यह जो स्टेप है यह वाली बहुत ही इंपोर्टेंट इस टेप है यही इस क्योश्यन की जान है ठीक है अगर आपको यह समझ में आ गई तो सुह्प ने विकास से उधर लिए यह पैसे ठीक है सुहित ने लिए है विकास से फिर सुहित ना किया गिया। तरसट सो रुपय में कुछ और पेसे उसने अपने पास से मिला दिये और उसने मोहित को धनराशी उधार दे दी कितने परसंट रेट पे 16 परसंट की रेट ठीक इस सारे लेंदेन में सुहित को 618 रुपय का फायदा हुआ अब आप बताओ कि 618 रुपय का फायदा कब होगा जब वो मोहित से धनराशी प्लस ब्याज लेगा और उस जो टोटल अमाउंट उसके पास आएगा उसमें से वो विकास की धनराशी और उसका जो ब्याज है वो लोटा देगा तो जो बची राशी है वो इसका फायदा रहेगी ठीक है जो बची हुई राशी है वो इसी का फ जो सुहित देगा सुहित को वाली विल्यू आपकी यहां पर जाएगी ठीक है उसके बाद जो सुहित इसने भी विकास से तुर्षाइब का सिंबल इंटरेस्ट को देना यह आपका रहेगा और जो आपका मोहित से लेना है वह यह वाला रहेगा अब जब वह मौहित वाले जाएगा सुईत को ठीक तो यह स्टेप आपकी इस तरह बन जाएगी पॉटी एट एक्स अपन हंडेट हो जाएगा हंडेट को उधर बेज़ देंगे आपको छेस्ट थार डबल जरो हो जाएगा यहां पर आपको सोल्व करना है मल्टिप्लाय करना है यहां पर यह माइस की व ठीक है तो आपकी एक्स की वेल्यों है निकि मुहित को देंड़ाशी उधार दी गई थी वह आपकी अर्शाट सो रूपे आ जाएगी ऑप्शन नंबर 20 का सही आंसर हो जाएगा ठीक है सिंपल सा क्वेशन था समझ में आगया होगा आपको तो आगे बढ़ते अगला क्वे रखम को निप्टाने के लिए उसने कुल मिला कर 36,480 रुपे अदा किये हो तो 12% की दर पर उधार लिए राशी क्या थी आपसे पूछा गया है ठीक है कुछनी सिंपल सा क्वेशन है इसा क्वेशन आप फस्ट वीडियो में पढ़ चुके हो वहां में मैंने आपको एक ट् 30,000 रुपे के रखम उधार ली ठीक पहला भाग उसने 12% दर पर उधार दिया दूसरे भाग को 10% दर पर उधार दिया ठीक है और आपको जो टोटल अमाउंट उसने दिया है लास्ट में वह 36,480 रुपे उसने अदा किये तो 12% की रेट पर जो धन राशी उसने उधार ली वह कितनी है आपको बताना है ठीक है दो तत जगास उसने धन राशी को उधार लिया था टोटल 36,000 आपका अमाउंट है ठीक तो हम क्या करेंगे यहां पर सबसे पहले हम इसका जो मिक्स जो परसंटेज है वह निकालने के आपको एक धन राशी का रेट दिया हुआ हुआ है 480 रूपय का उसने पेमेंट किया है मुलधन आपको दिया हुआ है 30,000 रूपय और जो टोटल अमाउंट उसने बाद में पेमेंट किया व्याज के बाद में वह 36,400 रूपय उसने पेमेंट किया है तो उसका लिए simple interest आ रहा है आपका वो कित्ता आ रहा है छे हजार चार्सो असी रूपे ठीक है तीस हजार रूपे का उसने मुल्धन लिया था अमाउंट आपको 3480 उसकी जो रेट निकाल लेंगे तो रेट निकालने के लिए आपको जो ब्याज रहेगा सिंपल इंट्रेस्ट उसको मुल्धन से डिवाइट करे तो आपका रेट परसेंट आ जाएगा ओवराल पूरे क्वेश्चिन का ठीक से दो जिरो से दो से जिरो चैंसल एक जिरो से एक जिरो कैंसल आपका बजा 648 बटे टीज ठीक है तो इसको जो हम तीन से डिवाइट करेंगे तो तीन से आपका 216 बार में चला जाएगा और यह आपका 10 बार में चला जाएगा यहिन की आपकी 21.6% की पूरे क्वेश्चन की ठीक है पर यह जो 21.6% की रेट आई है आपकी यह एक साल की यह जब कि दो साल की रेट है ठीक है आपको दिया वाद दो वर्ष्ट के अंतमे रखम निप्टाने क सालकी हैं ऐड़ाइब आपको एक सालकी निकालना है तो एक सालकी निकालने अवर आल जो राशी यह उसने वो धस पॉ्ट आर्ट 43 ठीक यहां पर्य हम करेंगेक धुकार जाव thumbnail करेंगे अजो और मेंगे और यह से का लिए 12 में से 10.8 को जब आ बैस करेंगे आपका बचेगा 1.2 ठीक और 10.8 मैं इसे 10 को माइस करें उटाब को बचया पॉइंट अज RAW तेक के प्रिंसिपल का रेश्यों है इसको चार से कट करने से चार दो में आठ और चार यानिके सिंपली फोर्म में आप बोल सकते हो दो अनुपात तीन के अनुपात में आपका अमाउंट बटा हुआ 30,000 रुपे ठीक है 30,000 रुपे आपके दो अनुपात में बटे हुए तो जो अनुपात में आपको अनुपात में आगया होगा आपको एक बार फिर से समझ लो आपको दिया गया था कि विश्वास ने कुल 30,000 रुपे की रगम उधार ली पहला बाग उसने बारा परसंगी रेट पो धाल लिया दूसरा बाग 10 परसंगी रेट पो धाल लिया ठीक दो वर्शे के अन्तव उसने को डोल कित्ता ब्याज दिया ब्याज और अमांट दोनों मिला कित्ता आना है तो केशन में को प्रिंसेपल दिया हुए 30,000 रुपे फर्स्ट रेट दियो को बारा परसंगी सेकंड रेट दिवी दस परसंट टाइम दिया आपको दो साल और जो अमांट दिया हुए टो आपको पुछा गया है ठीक है तो यहांता सिंपल इंट्रेस्ट आपका रह आफ्हे यहां पे है यह साल के शिंपल इंट्रेस्ट है अगर आप डिवाइट कर दो उसके बाद आप रेट निकाल दो तो आपकी एक साल कौ आएगा 1 reminder रखोगे यहां पर यहां मुल्धन रखाएगा तो आपकी जो रेट आई को दस पॉइंट आट आएगी यहां से निकल गए ठीक अगर आप एक साल का सिंपल इंट्रेस्ट निकालते हो पर हमने यहां पर दो साल का लिया तो दो साल का हमने रख दिया छेजार चार्स से डिवा आपने भी सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो 21.6 से जब आप दो को डिवाइट कडूसे डिवाइट कर अगे इसे तो 10.8 आएक का एक साल का सिंपल एक साल की जाय कि दस पॉइंक्ट ार्ज्ट ठीक है तो दस्पॉइंक्ट आठ परसेंट तो फॉस्ट पर स्थ़ पार्ट और सेंद्फेन लेंगे फॉस्ट रीड नल से यह वह यहां भी लिखाती है तो अवराल रेट अब की दस पॉइंट आड़ जाएगे बारा में से 10.8 में से 10.8 में से आगा तो पॉइंट आड़ आएगा ठीक यानिकी आट अनुपाद बारा आपका ये रेश्यो आजाएगा दोनों पार्ट्स का ठीक जब भी आप रेट को को लेकर चलोगे तो हमेशा आपका जो आयेगा वह प्रिंसिपल गडार रेश्यो आपका नीचे मिलेगा ठीक डिक तो आटिक मिलेगा यानिकि दोन पात तीन आपका सिंपलिख और में आज चाहर से कट करेंगे तो ठीक है अब टोटल अमाउंट आपका दोन पात इन के बा उसलिए बहुत लंबा पर जाएगा यह इसमें आपके घड़ोगे यहत आपको जो MP3 को कि जो आपको जाएक है इस तरह होते हैं यह सनुट लंबा पर जाएगा यह में ताकि सही है रहेगी इसमें आपके करोगे जब आपके प्रेक्टिस हो जाएगे इस क्यूशन की तो आप इसे इस्पिरिटली कर पाऊगे आपका बस ज्यादा से ज्यादा बीस सेकेंड का क्यूशन रहेगा यह ठीक मैंने समझाया इसलिए आपको टाइम लग गया नहीं तो बीस सेकंड से भी कम का क्यूशन है आप जल्दी से इसको कर पाऊगे एक्जाम में ठीक है आगे बढ़ते अगला क्यूशन दिया है क्यूशन नंबर साथ कोई धन साधरन व्याच की दर से दस वर्शों में दुगनी हो जाती है तो व्याच की दर बताई है यह इसा क्यूशन हमने इसी वीडियो में किया हुआ आपको बोला गया कि कोई धन है प्रिंसेपल दिया हुआ है आपको हम मालने थे कि एक रूपे का प्रिंसेपल आपको दिया हुआ है वह दस सालों में दुगना हो जाता है ठीक अमाउंट जो है वह आपका दो हो जाता है प्रिंसेपल आपका एक दिया हुआ था इसका कंट मेंसे प्रिंसिपल को हुआने मान रियंटार तो आपका सिंपल इंटर ॅससम्ल इंटर थे हैं यह स्था रेड अपको निख्रेट निकाल डेता रिबने कलने यह ये म्टा jaar कि टिक सिंपल से क्वेशन था सुन में आ गया होगा आपको अगले क्वेशन पर जलते क्वेशन नमबर आड़ दिया हुआ है आपको बारा पर्सेंट वार्षिक वार्षिक ब्याच की दर्से आठ वर्ष में एक राश्ची पर उचित सधरन ब्याच 520 रुपे है तो मोल डिया शंपल इंटरस्ट दिया हुआ है आपको 520 रुपे आपको डिया वाट आप से पूछा गया कि इसका फिंसिपल कितना होगा पी इंटो आर इंटो टी यह पून हंड्रेट प्रिंसिपल रहेगा आपका हमें इकालना है रेट आपकी बारा परसेंट टाइम आपका 8 सा हो जाएगा अपोन हंडेड और सिंपल इंटिस आपको 520 रुपे हो जाएगा ठीक है अब इसको हमें सोल्व करना तो 520 आपका रहेगा इंटू हंडेड हो जाएगा इधर जाएगा तो अपको नापका 12 और 8 भी आ जाएगा या अपका फ्रिंसिपल हो जाएगा ठीक है अब इता जाएगा और इता जाएगा 2760 रोपे ठीक है बारा से फिर इसा कट करेंगे हम तो 12 दूने 24 हो जाएगा बचेगा बच्छेगा 332 तीस हो जाएगा और जिरुव तो तीस हो जाएगा ठीक तो तीस का इंटू हमें प्रिंसितन का आंसर आए तो डिस्टी साथ प्रिंसीपल का आंसर आ जाएगा तो फिंसीपल आप का हो जाएगा पत्शी NOT करेंवाएगा पत्छे साह्त इनुपी precisamente अब का одगा टॉप्स्वाप्कESE कर आ गया ठीक है तो यह हमारे आठ क्वेशन आपकी कंप्लीट हो गए है आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो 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 लाइक कीजिए कमेंट करकर बताए आपको वीडियो कैसा लगा और अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लिज करेंगे ताकि आपको आने वाली वीडियो को मिल जाया तो मिलता है अगले वीडियो में तक तक लिए ध्यान रखिए अपना थैंक्यू गाइस